Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys last के video में हम लोगों ने देखा था किस तरीके से हम गूगल सर्च कंसोल को कनेक्ट कर सकते हैं Google Data Studio के थ्रू, और फिर वहां पर जो हमारी गूगल सर्च कंसोल में डेटा होती है उसको यूज करके किस तरीके से हम एक रिपोर्ट बना सकते हैं। अभी हम लोगों ने जो रिपोर्ट्स बनानी सीखी है वो बहुत ही बेसिक रिपोर्ट बनानी सीखी है, ठीक है। हम लोग अभी इंटरफेस को समझ रहे हैं कि बेसिकली Google Data Studio किस तरीके से काम करता है। आगे आने वाले वीडियोस में थोड़े से एडवांस कॉन्सेप्ट भी हम लोग कवर करने वाले हैं। तो गाइज इस पर्टिकुलर video में हम लोग एक बेसिक सी रिपोर्ट बनाने वाले हैं Google Analytics के लिए। सो गाइज यहाँ पर हम लोग सिंपली आ जाएंगे क्रिएट के ऊपर, और आपको पता है सिंपली आपको जाना है रिपोर्ट के ऊपर। तो चाहो तो आप पहले ही डेटा सोर्स कनेक्ट कर लो, या आप अगर चाहते हो तो जब आप यहाँ पर रिपोर्ट क्रिएट करने आओगे तभी आपसे पूछेगा कि आप डेटा सोर्स कनेक्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोनों ही रास्ते हैं आपके पास। तो मैं सिंपली यहाँ से Google Analytics सेलेक्ट कर लूंगा, फाइन। और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे बहुत सारे Google Analytics के अकाउंट हैं, तो हम लोग एक अपना अकाउंट जो है सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से WsCube Tech, और यहाँ से हम लोग WsCube Tech property और ऑल वेबसाइट डेटा को हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, फाइन। और इसको हम लोग एज डेटा यूज कर लेंगे। तो अब जितनी भी हम लोग यहाँ पर रिपोर्ट्स बनाएंगे, जो भी हम लोग स्कोर कार्ड्स बनाएंगे, जो भी हम लोग ग्राफ यूज करेंगे, वो सारे ही ग्राफ जो स्कोर कार्ड्स होंगे उनमें जो डेटा होगी वो बेसिकली हमारे Google Analytics अकाउंट की होगी, और ये जो व्यू था ऑल वेबसाइट व्यू वहां से होगी, फाइन। सो गाइस मैं इसको रिमूव कर देता हूँ एक बार के लिए। और गाइस हमें फिर से इसको थोड़ा सा लेआउट देना है, तो उसके लिए हेडर्स वगैरह हमें डिफाइन करने पड़ेंगे। तो मैं एक बार यहाँ से रेक्टेंगल सेलेक्ट करके एक बार यहाँ पर मैं हेडर डिफाइन कर देता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पर हम लोग टेक्स्ट लिख देते हैं Google Analytics बेसिक रिपोर्ट। और अगर आप प्रोजेक्ट का नाम भी मेंशन करना चाहते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था, तो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं प्रोजेक्ट एक्स, या जो भी आपका क्लाइंट है, क्लाइंट के कोई वेबसाइट है उसका जो एनालिटिक्स है उसका आप अकाउंट मेंशन करना कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर अगर चाहूँ तो WsCube Tech का नाम लिख सकता हूँ, ठीक है। तो इससे थोड़ी सी हमें और ज़्यादा क्लियरिटी हो जाती है और देखने में भी थोड़ा सा अच्छा लगता है। सो गाइस यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं थर्टी, मैं इसकी जो फॉन्ट साइज है उसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ एक बार के लिए, ओके। एंड इसके बाद थर्टी के बाद सो गाइस यहाँ पर इसका फॉन्ट साइज हम लोगों ने थर्टी कर दिया है। And now I will stretch it a bit, ठीक है। थोड़ा सा छोटा कर देता ताकि इतने सेक्शन में आ जाए, अदरवाइज आपको ये जो नीचे आपने बॉक्स लिया हुआ इसको आपको थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा। तो एक्चुअली आपके ऊपर डिपेंड करता है किस तरीके से आप इसको अलाइन करना चाहते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार के लिए इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि थोड़ा ठीक लगे। तो let us put twenty four, twenty four यहाँ पर हमें बिल्कुल ठीक लग रहा है, तो मैं इसको सेंटर में रख देता हूँ। नाउ हम इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं यहाँ पर, फाइन। इसको भी थोड़ा सा ठीक कर देते हैं हम लोग यहाँ से, परफेक्ट। और अगर आप चाहें तो इसके कलर्स वगैरह भी आप चेंज कर सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर है। इसको सेलेक्ट करके मैं थोड़ा सा कलर्स वगैरह चेंज करता हूँ यहाँ पर। And let us select blue, और ब्लू के ऊपर जो टेक्स्ट है हमारा इस टेक्स्ट को बेसिकली हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं व्हाइट। सो गाइज यहाँ पर जो हमारा टेक्स्ट है आप देख सकते हो फोन टेक्स्ट, ये गाइज हम लोग इसको व्हाइट कर देते हैं। फाइन, तो ये हो गया। अब हम लोगों को रिपोर्ट बनानी है, तो रिपोर्ट के लिए हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन कुछ शो करनी पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पर लिख रखा है ताकि आपको समझ में आ जाए। हमें यूजर शो कराने हैं, न्यू यूजर शो कराने हैं, न्यू विजिटर शो कराने हैं और रिटर्निंग विजिटर शो कराने हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि इन सब के लिए हम क्या यूज करेंगे, हम लोग स्कोर कार्ड्स यूज करेंगे। यहाँ पर भी गाइस हम लोग क्या यूज करेंगे, स्कोर कार्ड यूज करेंगे। तो ये जो चारों चीजें हमें यहाँ पर दिख रही हैं, इनको रिप्रेजेंट कराने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, स्कोर कार्ड। तो गाइस जो हम इंफॉर्मेशन यहाँ अपनी रिपोर्ट में शो कराना चाहते हैं, जो डेटा हम अपनी रिपोर्ट में शो कराना चाहते हैं, ये भी देखना बड़ा जरूरी होता है कि वो डेटा किस टाइप ऑफ चार्ट में सबसे अच्छी दिखेगी या किस फॉर्मेट में सबसे अच्छी दिखेगी। तो यहाँ पर जब हम लोग इंसर्ट्स के ऊपर जाते हैं तो आप देखते हैं यहाँ पर बड़े सारे जो आपको चार्ट्स हैं, बड़े सारे जो है आपको विजुअलाइजेशन के एलिमेंट्स आपको यहाँ पर दिखते हैं, जैसे एरिया चार्ट है, बुलेट चार्ट है, स्कैटर चार्ट, स्कोर कार्ड है, जियो चार्ट है, बड़े सारे आपको ऑप्शंस यहाँ पर दिखते हैं। तो जो डेटा है वो किस फॉर्मेट में सबसे अच्छी लगेगी या किस चार्ट में सबसे अच्छी लगेगी, ये भी आपको देखना है। फाइन, सो गाइज यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले मैं एक डेट रेंज कंट्रोल यहाँ पर लगा देता हूँ, जो पिछली रिपोर्ट में मैंने आपको नहीं बताया था। तो हम लोग यहाँ पर डेट रेंज कंट्रोल लगा देंगे और यहाँ पर हम लोग इसमें एक डेट रेंज सेलेक्ट कर देंगे। लेट्स से मैं यहाँ पर लास्ट थर्टी डेज बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। लास्ट थर्टी डेज अप्लाई कर दिया, तो यहाँ पर आपको बाय डिफॉल्ट लास्ट थर्टी डेज दिखाते रहेगा और इसके अकॉर्डिंग हम जो नीचे हम इंफॉर्मेशन लेकर आएंगे अपनी रिपोर्ट में उसको हम चेंज कर सकते हैं। अभी आप लोग इस चीज़ को समझ जाओगे। एक बार के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो हमें कलर कॉम्बिनेशंस वगैरह दिए हुए हैं उनको हम लोग चेंज कर देते हैं। बैकग्राउंड कलर को मैं चेंज कर देता हूँ, let's select this one, okay. कोई दूसरा कलर हम लोग ले लेते हैं, सेम यही ब्लू वाला कलर हम लोग ले लेते हैं एक बार के लिए, हेयर इट इज, ठीक है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं आपको अभी समझा रहा हूँ, आपको जो भी कलर कॉम्बिनेशन ठीक लगे वो आप ले सकते हो। देन इसके बाद हम लोग यहाँ पर कुछ एक हेडिंग चाहे तो एंटर कर सकते हैं, ठीक है, basic information about users, right. मैंने यहाँ पर बेसिक information अबाउट यूजर लिखा। अब मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ, बोल्ड कर देता हूँ, फाइन, और हम लोग इसको सेलेक्ट करके सेंटर में रख देते हैं, राइट। तो यहाँ पर हमारा टेक्स्ट आ गया। तो टेक्स्ट एलिमेंट्स भी आप बीच बीच में डाल सकते हो ताकि आपकी जो रिपोर्ट है वो थोड़ी सी अच्छी लगे, फाइन। अब हम लोग को क्या करना है, चार स्कोर कार्ड्स यहाँ से हम लोग को सेलेक्ट करना है, यूजर्स वगैरह, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ इंसर्ट के ऊपर और यहाँ पर हम लोग अपना स्कोर कार्ड ले लेंगे। So here is the score card. यहाँ पर न्यू यूजर्स है, तो गाइज यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं। देखो डेटा जो हमें यहाँ स्कोर कार्ड में डेटा शो करानी होती है वो आप यहाँ पर देख रहे हो ये है, ठीक है। यहाँ पर हमारा एलिमेंट कौन सा सिलेक्टेड है ये ऊपर से आपको पता चलता है। चार्ट हमारा कौन सा सिलेक्टेड है, स्कोर कार्ड सिलेक्टेड है, ठीक है। अब चार्ट के बाद आप देखते हो यहाँ पर क्या दिख रहा है आपको, डेटा, ठीक है। इस चार्ट के थ्रू आप कौन सी डेटा दिखाना चाहते हो, फाइन, और कौन सी आपके पास और अवेलेबल फील्ड्स हैं जिनको आप यूज कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि चार्ट में हम कौन सी डेटा शो करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर न्यू यूजर्स हैं, ठीक है, एक बार न्यू यूजर्स हम लोग इसको रखे रहने देते हैं और यहाँ पर आपके पास कंपैरिजन का भी ऑप्शन मिलता है। मतलब अगर आप ये चाहते हो यहाँ पर जो डेटा शो कर रही है वो पिछली जो डेटा थी उसके कंपैरिजन में अच्छा है या बुरा है, ठीक है। तो मैं एक बार यहाँ पर दिखा देता हूँ कि हम लोग जो कंपैरिजन करेंगे वो प्रीवियस पीरियड से करेंगे। तो यहाँ पर देख रहे हो आप, अब हमें गेन कुछ दिख रहा है, ठीक है। मैं थोड़ा सा स्कोर कार्ड को ठीक करता हूँ ताकि हम लोग इसको सेट कर सके। स्टाइलिंग बहुत जरूरी है गाइस, स्कोर कार्ड वगैरह को अगर आप थोड़ी सी स्टाइल नहीं देंगे तो ये अच्छे नहीं लगेंगे। फाइन, यहाँ पर हम लोग इसको सेंटर सेलेक्ट कर लेते हैं, सारी चीज़ें सेंटर में आ जाएंगी। एंड देन यहाँ पर बैकग्राउंड एंड बॉर्डर हमें दिख रहा है। तो गाइस यहाँ से मैं सिंपल सा बैकग्राउंड कलर ले लेता हूँ। Fine, so let's take this yellowish thing, ठीक है, येलो वाला मैं ले लूंगा यहाँ से। और सेकंड हम लोग यहाँ पर बना देते हैं स्कोर कार्ड। हमें कॉपी पेस्ट ही करना है, ठीक है, ताकि साइज वगैरह और जो हम लोगों ने फॉर्मेटिंग, जो स्टाइल हम लोग हम लोगों ने इसको दे रखी है वो ना इफेक्ट हो ज़्यादा। तो मैंने यहाँ पर न्यू यूजर्स बनाए। अब सेकंड वाला जो है हमारा डेटा पे मैं वापस आ जाऊंगा, ठीक है। और यहाँ पर न्यू यूजर्स हमें नहीं चाहिए, इस बार हमें यहाँ पर चाहिए यूजर्स, ठीक है, सिंपली हमें यूजर्स चाहिए। So we will click users. अब आप देखोगे यहाँ यूजर्स दिख रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ यूजर्स को आगे कर देता हूँ एक बार के लिए, न्यू यूजर्स को यहाँ पर मैं लिख दूंगा। तो गाइस किस तरीके से आप इसको अरेंज करें टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। नाउ यहाँ पर दो हो गए हमारे जो स्कोर कार्ड्स हैं। अब मैं थर्ड वाला स्कोर कार्ड भी यहाँ पर जो है कॉपी कर लूंगा। Okay, here it is. And इसके बाद हम लोग यहाँ से फोर्थ वाला भी जो हमारा स्कोर कार्ड है उसको भी हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। अब ये जो थर्ड वाला हमारा स्कोर कार्ड है इसमें हमें कौन सी इंफॉर्मेशन एंटर करनी है वो हम लोग अभी यहाँ पर नोटपैड में जो हम लोगों ने लिखा है उससे देख लेंगे। तो थोड़ा सा मैंने इसको अलाइन कर दिया। आप आप चाहो तो यहाँ पर सेपरेटर्स, लाइन वगैरह और ये सारी चीज़ें भी आप इंसर्ट कर सकते हो। तो मैं एक बार के लिए यहाँ पर लाइन ले लेता हूँ, ठीक है, and we will enter a line over here. So guys users new users थे, बट मैं इसको क्या कर देता हूँ गाइज, यहाँ पर मैं इसको बाउंस रेट कर देता हूँ एक बार के लिए, ठीक है। और यहाँ पर भी मैं इसको रिमूव करके कन्वर्जन्स कर सकता हूँ, या जो हमारे गोल्स हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट कोई गोल है वो मैं यहाँ शो कराना चाहता हूँ। सो गाइज मैं ये न्यू यूज़र को सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से हम लोग यहाँ पर बाउंस रेट ले लेंगे, ठीक है। ये देखो बाउंस रेट हमें मिल जाएगा, हमारा बाउंस रेट कितना है, ठीक है। तो बाउंस रेट भी देख रहे हो आप, हमारा पॉजिटिव है यानी कि डिक्रीज हुआ है। और यहाँ पर हम लोग कन्वर्जन्स ले लेंगे, ठीक है। तो आई पुट कन्वर्जन, ठीक है, कॉस्ट पर कन्वर्जन है और भी जो आपकी गोल कन्वर्जन्स है वो है। तो लेट्स सपोज हमारा कोई कन्वर्जन है जो हमने डिफाइन किया हुआ Google Analytics में, ये B S C I T internship वाला जो पेज है, अगर ये व्यू होता है तो we will say that this is basically a conversion for us. तो ये थोड़ा सा लेंदी है तो मैं इसको थोड़े से लेंथ इसकी जो है वो इंक्रीज कर देता हूँ। तो आपकी डेटा किस टाइप से यहाँ पर आ रही है उसके हिसाब से आपको इसको सेट करना है। ओके, नाउ हमारे पास और भी जो हमें इंफॉर्मेशन है वो यहाँ रिपोर्ट में शो करनी है, जैसे यूजर्स फ्रॉम ज्योग्राफी, ठीक है, ज्योग्राफी वाइज मतलब location wise users and users by age group and users by devices. Okay fine, so I will put another heading over here, ठीक है।
More about users, basic information यहाँ पर लिखा हुआ था हम लोगों ने ऑलरेडी ही, ये हमारी कुछ बेसिक information थी about users. Now I will put another heading which says that more about users, right, more information about users. तो गाइस इसको हम लोग एक बार थोड़ा सा सेंटर में कर देते हैं, here it is, ठीक है। इसको भी हम लोग थोड़ा सा सेंटर में सेट कर देते हैं एक बार के लिए, here it, right. More information about users. अब हमें ये तीनों चीजें यहाँ शो करनी, यूजर्स बाय ज्योग्राफी, ज्योग्राफी की बात हो रही है तो यानी मैप्स की बात होगी, परफेक्ट। तो गाइस हम लोग आ जाते हैं इंसर्ट के ऊपर वापस और यहाँ से हम लोग मैप सेलेक्ट कर लेंगे, let's say geo chart, right. तो जियो चार्ट मैं यहाँ पर ड्रॉप कर दूंगा। मुझे तीन चीजें यहाँ पर शो करनी है तो उसी हिसाब से मैं यहाँ कोशिश करूंगा कि वो थोड़ा सा अलाइंड हमें दिखे। So I will put geo chart, geo chart हो गया यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर आप बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा आपको। सो गाइज यहाँ पर हमारे पास कंट्री है और यूजर है, ठीक है। तो हमारे पास कंट्री वाइज यूजर्स के बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है। सेकंड जो चीज है यहाँ पर वो है age group, users by age group. तो गाइज मुझे लगता है इसके लिए अगर हमारे पास पाई चार्ट हो तो भी एक अच्छी चीज है। तो मैं गाइज यहाँ से एक पाई चार्ट सेलेक्ट कर लूंगा और मैं बिल्कुल इसके साथ उस पाई चार्ट को यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। तो ये गाइज हो जाएगा हमारा pie chart, okay fine. So यहाँ पर आप देख सकते हो अभी पाई चार्ट में क्या information है। तो पाई चार्ट में आप देख सकते हो कंट्री वाइज यूजर्स के बारे में। तो मुझे तो ये चाहिए नहीं, ठीक है। मुझे जो information चाहिए वो ये है, मुझे बेसिकली जो यूजर्स चाहिए वो एज ग्रुप वाइज चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ कंट्री वाइज नहीं चाहिए, एज ग्रुप चाहिए, तो मैं यहाँ एज ग्रुप एंटर कर देता हूँ, या हम लोग को सिंपली एज एंटर करनी है तो मैं एज एंटर कर देता हूँ। अब आप देखोगे यहाँ पर एज वाइज आपको चीज़ें पता चल जाएंगी, ठीक है। आप देख रहे हो, आपको यहाँ पर पता चल रहा है कि किस एज ग्रुप का बेसिकली परसेंटेज जो है वो ज़्यादा है, किस एज ग्रुप के यूजर्स ज़्यादा हैं। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो टोटल यूजर्स आए हैं उनमें अगर हम बात करें ब्लू वाले एज ग्रुप की, ठीक है, ये जो एटीन टू ट्वेंटी फोर का एज ग्रुप है, इसमें अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा यूजर्स हमें यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है। अब थर्ड जो हमें यहाँ पर information शो करनी है वो है यूजर्स बाय डिवाइसेस, राइट। तो डिवाइसेस के अकॉर्डिंग हमारे पास कितने यूजर्स आए, मतलब कितने लोग हैं जो मोबाइल से आए, कितने टैबलेट से आए, कितने जो हैं डेस्कटॉप से आए, तो information भी चाहिए। तो इसको गाइज मैं क्या करता हूँ, बार चार्ट में मैं इसको रिप्रेजेंट कर देता हूँ। तो गाइज ऐसा नहीं है कि ये वाली जो आपकी information है, जो यहाँ पर हम लोगों ने अभी यूजर एज वगैरह की information यहाँ पर शो कराई, ऐसा नहीं है कि ये वाली information आपकी बार ग्राफ में नहीं आ सकती थी, ठीक है। ये पाई चार्ट में भी शो हो सकती थी, ये बार ग्राफ में भी शो हो सकती थी। बार ग्राफ को मैं थोड़ा सा यहाँ पर इसको अलाइन कर देता हूँ और उसके बाद हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं कि हमें क्या यहाँ पर शो कराना है, ठीक है। तो गाइस हमें यहाँ पर शो कराने हैं डिवाइस कैटेगरी, ठीक है। यहाँ पर गाइस हमारी आ जाएगी डिवाइस कैटेगरी, डायमेंशंस में हम लोग रख देंगे डिवाइस कैटेगरी, और यहाँ पर आप मैट्रिक में देख सकते हो यूजर्स। तो आप देख सकते हो हमारे पास जो ज़्यादा ज़्यादा यूजर्स आपको यहाँ पर दिख रहे हैं वो डेस्कटॉप से हैं, देन मोबाइल से हैं। तो गाइस ये हम लोगों ने एक बहुत ही बेसिक सी एनालिटिक्स की रिपोर्ट जो है उसको तैयार कर लिया है और मैंने इसको प्रीव्यू कर दिया है। तो गाइस अब आप यहाँ पर देख सकते हो, अगर मैं इसको चेंज करूंगा तो आपको यहाँ पर भी चेंजेस दिखेंगे, राइट।
तो गाइज ये अभी लास्ट थर्टी डेज है और मैं इसको कर देता हूँ लास्ट फोर्टीन डेज, फाइन, और इसको कर देते हैं गाइस हम लोग अप्लाई। तो आप देखोगे पूरी डेटा में अभी आपको चेंजेस दिखेंगे। तो यही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था कि यहाँ पर जो रिपोर्ट्स बनती हैं वो प्योर और प्योर रिपोर्ट सारी डायनेमिक होती हैं। तो गाइस अगर आप इस रिपोर्ट को किसी को शेयर भी कर रहे हो और वो कुछ स्टडी करना चाहता है, कुछ फिल्टर्स लगाना चाहता है, तो उसके पास हमेशा ये स्कोप रहता है, फाइन। और जैसे मैंने आपको बताया था कि इंटरेक्टिव तो ये होती है, जैसे आप यहाँ पर जो है कुछ भी होवर करोगे तो आपको बड़ी सारी इन्फॉर्मेशन पता चलेगी। मैं इंडिया पे होवर करता हूँ तो इंडिया से जो मेरे यूजर्स हैं वो मुझे पता चल रहे हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर होवर करता हूँ तो डेस्कटॉप से अड़तीस बत्तीस सौ इक्यासी के आसपास यूजर्स आए वो पता चल रहा है। इसके ऊपर होवर कर रहा हूँ तो मोबाइल से कितने यूजर्स आ रहे हैं ये पता चल रहा है। सो गाइज आप इस टाइप की जो बेसिक इंटरेक्टिव रिपोर्ट्स हैं वो बना सकते हैं। आपको शुरुआत इसी तरीके से करनी है, बेसिक छोटी छोटी रिपोर्ट्स बना के करनी। एक चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि जैसे कोई भी इंफॉर्मेशन है, जैसे यही वाली इंफॉर्मेशन थी, तो आपको देखना है कि ये दूसरे किस टाइप के चार्ट में ये इंफॉर्मेशन और अच्छे से रिप्रेजेंट हो सकती है। ये थोड़ा सा आपको एक्सपीरियंस आएगा। जैसे मुझे ये लगा कि जब हमारे डेस्कटॉप, मोबाइल और टैबलेट है, ये मैं बड़ी आसानी से यहाँ पर शो करा सकता हूँ बार ग्राफ में या बार चार्ट में, ठीक है। अब आपको देखना है कि ये पाई चार्ट में किस टाइप से लगेगा, ठीक है। सो गाइज मैं वापस यहाँ एडिट वाले सेक्शन के ऊपर आ जाता हूँ, ठीक है। अब एडिट वाले सेक्शन पे आप इंटरेक्शंस नहीं देख पाएंगे, जो मैंने अभी आपको दिखाया था, ठीक है, व्यू के ऊपर जाकर, वो इंटरेक्शंस आप यहाँ एडिट वाले सेक्शन पे नहीं देख सकते। अगर आप ये सोच रहे हो कि यहाँ पर भी आप ऐसे ही फिल्टर्स चेक कर सकते हैं, डेटा देख सकते हैं, यहाँ पर जो डेटा चेंज हो रही है उसको आप देख सकते हैं, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। Google Data Studio में आपको व्यू में ही जाना पड़ेगा तभी, यानी प्रीव्यू में ही जाना पड़ेगा, तभी आप बेसिकली इसको देख सकते हैं। जो भी आपके इंटरेक्शंस हैं, जो आप इंटरेक्शंस कर रहे हैं उनके बेसिस पे यहाँ पर क्या डेटा चेंज हो रही है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.